नमस्कार प्यारे बच्चों, तो आइए आज हम शुरू करते हैं कक्षा-8 का गणित का कार्यपुस्तक का अध्याय नंबर 10 क्षेत्रमिति। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हमें दिया हुआ है यहाँ पर नीचे दिए गए प्रत्येक बिंदु ए से चलना प्रारंभ कर केवल बाहरी किनारे पर चलते हुए बिंदु ए पर आने के लिए कितनी दूरी तय करनी होगी। तो ये हमें जो नीचे डायग्राम दिए हुए हैं इनमें हमें ये पूछा गया है अगर हम बिंदु ए से, यानी ऐसे पहला आयत है, ए से चलना शुरू करें इस तरह से, और फिर बी, फिर सी और फिर डी और फिर ए पर वापस पहुंचें तो कितनी दूरी होगी। तो यो A B A D A B हमें 5 दी है तो डी सी भी 5 होगी क्योंकि ये आयत है, और ए डी 3 दी है तो बी सी भी 3 होगी। तो अब हम ए से अगर इनको जोड़ना शुरू करें, ए बी 5, बी सी 3 और सी डी 5 और ए डी 3, तो इन तीन चारों भुजाओं को अगर हम जोड़ेंगे तो ये उसके आने में ए बिंदु से, यहाँ लिखा बिंदु ए से शुरू करके वापस बिंदु ए पर आने में तय की गई दूरी, तो ये ABCD का परिमाप आ जाएगा, यानी कुल दूरी उसकी जोड़कर 16 सेंटीमीटर आ जाएगी। अब सेकंड सम में लिखा हुआ है इसके, अगर ए से चलना शुरू करें, त्रिभुज दिया हुआ है ए से बी तक, बी से सी तक और सी से ए तक वापस, तो ये 5 प्लस 5 और 5, तीनों 5 को हम जोड़ देंगे तो ये 15 सेंटीमीटर उसकी दूरी आ जाएगी, यानी ABC त्रिभुज का परिमाप 15 आ जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट सम है, इसी का पार्ट है, इसमें यहाँ पर हमें ये जो डायग्राम दिखाया गया है पंचभुज का, इसमें वह ए से चलना शुरू करे तो ए पर वापस आ जाए, तो सारी भुजाएं 3-3 सेंटीमीटर दी हुई हैं। इन पांचों भुजाओं को हम 3-3 को जोड़ लेंगे 5 बार, तो ये कुल दूरी उसकी आ जाएगी। या आप इसको 5 को 3 के साथ गुना कर दें तो ये 15 सेंटीमीटर इसकी दूरी आ जाएगी, यानी ABCD पंचभुज का परिमाप 15 सेंटीमीटर आ जाएगा। एक चक्कर की दूरी को हम परिमाप कहते हैं, तो परिमाप 15 सेंटीमीटर आ गया। अब नेक्स्ट सम में अगर हम ए से शुरू करें, A B, B C, C D, D E, इस तरह E F, F G, G H, H I और ए आई, यानी ए पर हम वापस आ जाए तो ये कुल दूरी जो है ये सभी भुजाएँ 2 2 2 4 4 2 2 2 और 2, इन सभी को यहाँ मैंने लिख लिया है। यहाँ थोड़ी सी जगह कम थी तो यहाँ नीचे लिख कर मैंने इनको जोड़ा, तो ये इसका जो परिमाप है 22 सेंटीमीटर आ जाएगा। यहाँ 22 लिखा हुआ है, तो ये जो दूरी है कुल 22 आ जाएगी। तो इस तरह से इसका जो A B C D E F G H का परिमाप है आकृति का 22 आ जाएगा। तो आइए अब अगला सम करते हैं। सम नंबर 2 करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियो पसंद आए तो आपने वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपने चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है। इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं आप सभी के लिए और अच्छे से अच्छे वीडियो बना सकूं। तो आइए देखते हैं सम नंबर 2। यहाँ हमें लिखा हुआ है प्रश्न नंबर 2, अनीता और अंकिता में दौड़ का मुकाबला होता है। अनीता 65 मीटर भुजा वाले वर्गाकार मैदान के चारों ओर दौड़ लगाती है, जबकि अंकिता 35 मीटर लंबाई और 25 मीटर चौड़ाई वाले मैदान के चारों ओर दौड़ लगाती है। दोनों पैमानों का उचित मैदानों का उचित पैमाना लेकर चित्र बनाओ। तो प्यारे बच्चों, हमने ये जो 65 मीटर है, अगर इसको हम यहाँ पर लगाएंगे, हमने इन दोनों आकृतियों को बनाना है यहाँ पर, तो 65 मीटर हमारे पास जगह भी नहीं है। तो हमने इसका पैमाना ले लिया, 1 मीटर को हमने 1 सेंटीमीटर के बराबर लिख लेना है। यानी अगर 65 मीटर है तो ये 6.5 सेंटीमीटर बन जाएगा। तो सॉरी, ये 6.65, यहाँ एक जीरो लगानी रह गई। 10 मीटर को आपने 1 सेंटीमीटर के बराबर मान लेना है। तो अगर 65 मीटर है तो इसका जो है ये 10 बटा लगा देंगे हम, तो ये 6.5 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो हमने 6.5 सेंटीमीटर की भुजा लेकर इस वर्ग को बना देना है। तो हमारा जो 6.65 सेंटीमीटर है इसका मतलब होगा ये 65 मीटर है। इसी तरह जो दूसरा आयत बनाना है उसके लिए हमने जो भुजा है उसको भी इसी तरह से 10 सेंटीमीटर के बराबर 1 सेंटीमीटर को मानकर पैमाना लगाना है। तो हमारा जो 25 सेंटीमीटर है इसके बटा अगर 10 लगा देंगे तो ये 2.5 सेंटीमीटर चौड़ाई हो जाएगी और इस तरह लंबाई जो है 3.5 सेंटीमीटर हो जाएगी। आपने 3.5 और 2.5 लंबाई और चौड़ाई लेकर आयत बना देना है। आपने आयत और वर्ग बनाते ध्यान रखना है कि इसके चारों कोण 90-90 के हों। तो इस तरह से ये आपने दोनों आकृतियाँ बनानी है। अब इनका परिमाप निकालना है तो जो भुजाएं 65 65 हैं इनको हम जोड़ देंगे 4 बार वर्ग में, तो ये वर्ग का परिमाप आ जाएगा 260 मीटर। इसी तरह आपने अगर आयत का परिमाप निकालना है तो आयत की ये लंबाई 35 है और चौड़ाई 25 है और ये वाली लंबाई भी 35 हो गई और ये जो चौड़ाई है ये 25 हो गई। तो आपने इन चारों भुजाओं को इसमें भी आयत में भी जोड़ देना है तो आयत का परिमाप 120 मीटर आ जाएगा। तो इनमें पूछा है तीसरे में किसका किसने ज़्यादा दूरी तय की और कितनी। तो अनीता ने ज़्यादा दूरी तय की, क्योंकि अनीता का 260 मीटर है और अंकिता का 120 मीटर है। तो यहाँ पर लिख देंगे जितनी ज़्यादा तय की, तो 260 में से हम 120 माइनस कर देंगे तो 140 सेंटीमीटर आ जाएगा। अब अगला सम है, चित्र में दिखाए 3 नंबर दिखाए अनुसार सात खेत आपस में जुड़े हुए हैं। हर खेत के चारों ओर तार की बाड़ लगानी है। 1 मीटर दूरी पर बाड़ बांधने के लिए 5 मीटर तार चाहिए। तो ये प्यारे बच्चों हमें एक खेत दिया हुआ है, इसके चारों ओर जो उसने बाड़ लगानी है। तो हम यहाँ पर इसके जो चारों ओर मान लीजिए जैसे ये पहला खेत है, तो अगर उसने इसके चारों ओर बाड़ लगानी है तो हमें पहले बाड़ लगाने के लिए मीटर में तार की लंबाई मापनी होगी। तो इसके लिए हमें इसकी जो तीनों भुजाएँ हैं ये जोड़नी होंगी। तो इसमें पहली भुजा 5 है, दूसरी 4 है और ये भुजा 2 पार्ट्स में दी हुई है, 4 मीटर और 2.5 मीटर। तो इन पहले खेत में इन चारों को हम जोड़ देंगे। तो आइए देखते हैं अगले पेज पर कैसे आपने इसको जोड़ना है। ये आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है खेत के चारों ओर बाड़ की कुल लंबाई। तो आपने 4, 5 और 4 और 2.5 तीनों चारों भुजाएं जो मैंने दिखाई चारों साइडों को जोड़ दिया है, 15.5 मीटर आ गया है। साइडें तो 3 ही है प्यारे बच्चों, पर एक भुजा को 2 पार्ट्स में दिया है, तो जोड़कर ये 15.5 आ जाएगा। इसी तरह सेकंड खेत के चारों ओर बाड़ की कुल लंबाई ज्ञात करनी है, फिर तीसरे के, फिर चौथे के, फिर पांचवें के और फिर छठे के और फिर सातवें के। तो मैं आपको ये जो मैंने साइडें लिखी हैं 4 + 4 + 4 + 3, 4 + 3 + 4 + 3, दूसरे खेत की ये 14 मीटर आई है, तीसरे खेत में 6 + 5 + 3 14 मीटर लिखी है। तो ये मैं आपको सारी उसकी साइडें समझा देता हूँ कैसे कैसे ली हैं, फिर हम इस जोड़ को देख लेते हैं। आइए देखते हैं खेत 2 में हमने ये भुजा 4 और ये 3 और ये 4 ये 3 ली। इसी तरह खेत 3 में ये जो भुजा है इसकी एक 3 आएगी, एक 5 और एक 6। इसी तरह खेत 4 में ये एक ये भुजा शामिल होगी, 5 5 और 5, तीनों भुजाएं 5 5 लेनी है इसकी। और अगला जो खेत है 5 नंबर खेत में ये 4 8 त्रिभुज है, ये भी ये 5 5 के बाद 6 नंबर खेत में देखें तो ये आयत है, इसकी ये भुजाएं 8, सॉरी 6 नंबर में देख रहे हैं हम 8 4 8 और 4। और अगली जो 7 नंबर आकृति है इसकी भुजाएं देखें तो ये 3 है, ये 4 है, ये 3 है, ये 5 है, ये 2.5 है। तो इनको बारी बारी मैंने लेकर वहाँ पर अगले पेज पर जोड़ा है। आइए आपको फिर से दिखाता हूँ। तो इनको इस तरह से आपने जोड़कर बारी बारी से लिख देना है। तो हमारे पास खेत नंबर 1 का परिमाप 15.5 आया, 2 का 14 मीटर, 3 का भी 14 मीटर, 5 की 3, 4 की तीनों भुजाएं बराबर थी, 15 मीटर आ गया। 5 की ये भुजाएं हैं तो 8 17 मीटर आ गया। 4 जो आयत था, 6 सॉरी जो आयत था 8 4 8 4 उसकी 24 मीटर आ गया जोड़कर, और 6 7 का ये जो परिमाप है 17.5 मीटर आ गया। तो आइए अब आगे क्या लिखा हुआ है, इन सातों खेतों का मालिक एक ही व्यक्ति हो तो उसे सातों खेतों के चारों ओर मेड़ बांधने के लिए कितनी मीटर तार लगानी होगी। तो सातों खेतों के चारों ओर बाड़ की कुल लंबाई हम किस तरह से ज्ञात करेंगे, आइए आपको समझाते हैं। आप एक बार फिर से इस डायग्राम को प्यारे बच्चों देखिए, उसके खेत को। जैसे जब मैंने पीछे जो परिमाप निकाला है, जैसे ये पहला खेत लिया था, इसमें जो इसकी जो साइडें ये वाली मैंने ले ली थी। तो अब जो अगला जो मैं खेत मान लीजिए 2 नंबर निकाल लूँगा, तो इसमें मैं ये 3 4 और 3 इस साइड पे बाड़ लगाऊंगा, तो यहाँ पर पहले ही लग चुकी है। इसी तरह अगले खेत में 3 नंबर में यहाँ पर तो बाड़ ये लग चुकी है, तो अब ये 2 साइडें बची हैं, यहाँ पर भी वो तार लगा देगा। इसी तरह 4 नंबर में तो इस तरह से ये 2 साइडें बची हैं, 5 और 5, यहाँ पर बाड़ लग चुकी है। तो इस तरह आपने जो है जो भुजाएँ हमने ऊपर परिमाप निकाला है 2 बार आती हैं, उनको आपने छोड़ देना है। तो आपने कैसे लिखना है देखिएगा एक बार फिर से। पहले हम लिखेंगे मान लीजिए 5, फिर 4, फिर 2.5, फिर 4, फिर 3, फिर 4, फिर 3, फिर 6, फिर 5, फिर 5, फिर 5, फिर 8, फिर 4, फिर 8, फिर 4, फिर 3, फिर 5। तो इस तरह से आपने निशानी लगाते हुए ये जो भुजाएँ हैं एक एक बार ही लिखनी है। तो इनका जो मैंने जोड़ लगा रखा है आपके लिए, आप देख लीजिए। ये सारी भुजाएँ मैंने यहाँ पर लिख दी हैं। तो यहाँ लिखा हुआ है सातों खेतों के चारों ओर बाड़ की कुल लंबाई। तो इन सभी भुजाओं को मैंने जोड़कर यहाँ पर लिखा है, ये 78.5 आएगा। तो अब 1 मीटर बाड़ दूरी पर बाड़ लगाने के लिए तार 5 मीटर चाहिए। तो आप इस बात को थोड़ा हैरान मत होइए, देखिए ध्यान से। तो अगर वो तार लगाएगा खेत के चारों ओर, तो उसकी जो तार है वो इस तरह से कुंडलीदार है। तो अब 1 मीटर में ये तार कितनी बन जाती है, 5 मीटर बन जाती है। इस तरह कुंडली है तो तार ज़्यादा लगेगी। तो 1 मीटर में इस तरह ये तार 5 मीटर लग जाती है। यानी खेत में इस तरह से 1 मीटर पर अगर तार उसने लगानी है तो ये तार इस तरह से ऐसे ऐसे लगाएगा तो ये 5 मीटर हो जाती है। तो अब हमने 78.5 पर बताना है कि ये कितनी तार लगेगी। तो आपने लिखना है 1 मीटर पर तार लगाने के लिए, बाड़ लगाने के लिए तार चाहिए 5 मीटर और 78.5 पर चाहिए, तो ज़्यादा के लिए हम गुना कर देते हैं। हमने 5 के साथ गुना कर दिया तो ये 382.5 मीटर हमें कुल तार चाहिए। सम नंबर 4 में हमें दिया हुआ है नीचे दिए गए प्रश्न जो अधिक चित्र स्थान अधिक स्थान घेरते हैं उनको पहचान कर उसके नीचे टिक का निशान लगाओ। तो जैसे यहाँ पर पहले में दो आकृतियाँ हैं तो हमें आयत तो ये बड़ा दिखाई दे रहा है तो इसमें टिक लगा दें आप। अब दो आकृतियाँ ये दी हुई हैं तो इनमें ये आकृति बड़ी है। इसी तरह इन दोनों स्टारों में मेरे को ये बड़ा लगा तो मैंने इस पर लगा दिया। अब ये अंडा जो है बड़ा है सर्कल से, तो 4 नंबर में आपने अंडे पर टिक लगा देना है। इसके बाद अगला सम है 5 नंबर। सम नंबर 5 में हमें दिया हुआ है नीचे ग्रिड पेपर पर कुछ आकृतियां बनी हैं, वर्गों को गिनकर इनका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आसानी के लिए दो आधे वर्गों को मिलाकर एक वर्ग के बराबर गिन सकते हैं। तो हमने इन आकृतियों का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और जो आधे हैं उनको आपने एक गिन लेना है। तो पहला ये जो आयत बना है इसमें अगर आप वर्गों को गिने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 है, तो इसका क्षेत्रफल नीचे 12 वर्ग लिखा हुआ है। अगर अब एफ में अगर आप वर्गों को गिनेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, तो इसका परिमाण क्षेत्रफल 11 वर्ग आ जाएगा। अब त्रिभुज में हम गिनेंगे तो 1 2 3 4 5 6, तो 6 वर्ग ये पूरे हैं और एक आधा आधा एक ये हो गया और एक ये हो गया, यानी 6 + 2 ये 8 वर्ग आ गए। अब अगली आकृति में अगर हम वर्गों को गिने 1 2 3 4 5 6 और 6 ये नीचे हैं तो ये 12 हो गए यहाँ तक, और 13 और 14। अब जो ये आधे आधे बच गए हैं, एक आधा ये है और एक ये है, 14 और एक 15 और एक ये आधा है तो ये 16 हो गए इसको मिलाकर, तो इसका परिमाप हम 16 वर्ग लिख देते हैं। इसके बाद अगला 6 नंबर सम है। इस सम में हमें दिया हुआ है 6 नंबर में नीचे ग्रिड पेपर पर आयत बने हुए हैं, प्रत्येक छोटे वर्ग की भुजा की लंबाई 1 सेंटीमीटर मानकर दी गई सारणी को भरिए। तो इसके बाद जो अगला पेज है हमें एक यहाँ पर सारणी दी हुई है, इसको हमने भरना है। इस सारणी में हमने इस आयत का पहले नाम लिखना है, जैसे इस आयत का नाम ABCD है, ABCD है, और फिर इसका क्षेत्रफल बताना है कितना आएगा, फिर इसकी लंबाई और चौड़ाई लिखनी है। अब इसके वर्गों को गिने तो ये जो इसके वर्ग हैं 4 5 5 10 और 5 15 वर्ग हैं, तो इसका क्षेत्रफल 15 हो जाएगा।
अगर इस तरह से पहले गिने हम 1 2 3 4, तो ये 5 है, सॉरी, तो इस तरह इसकी लंबाई 5 हो जाएगी और ये चौड़ाई वाली साइड 1 2 3, तो इसकी चौड़ाई 3 हो जाएगी। तो आइए मैं आपको सारणी दिखाता हूँ। तो इस सारणी में मैंने जैसे आपको बताया क्रम संख्या, आयत का नाम, क्षेत्रफल, लंबाई, चौड़ाई सेंटीमीटर में। तो पहले हमारा ये ABCD आयत था, इसकी जो लंबाई है वो 5 सेंटीमीटर है और चौड़ाई 3 है। और जैसे हमने वर्ग में डिब्बे गिने तो वो 15 वर्ग सेंटीमीटर आ रहे थे। अब अगर हम आयत के लंबाई चौड़ाई का गुना करके फार्मूला निकालें तो भी 15 ही आएगा। जो अगली आकृति बनी हुई है PQRS, इसमें अगर हम देखें तो इस आकृति में अगर आप देखो PQRS में, तो इसमें जो इसकी लंबाई वाली ये साइड है, लंबी जो होती है भुजा, वो प्यारे बच्चों लंबाई होती है। तो इसमें अगर हम गिने 1 2 3 4 5, तो लंबाई इसकी 5 बनती है। और अगर छोटी भुजा देखें जो इसकी चौड़ाई है 1 2 3, तो SR ये 3 है और PS 5 है। तो अब हम अगर इसके बॉक्सों को गिने तो ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 वर्ग इसमें आ रहे हैं। तो इसकी लंबाई 3 है, 5 है और चौड़ाई 3 है और क्षेत्रफल 15 वर्ग आएगा। तो आपने इस सारणी में इसको यहाँ पर लिख देना है। तो आइए अब अगला जो है, तो जैसे मैंने आपको बताया तो PQRS में वर्ग जो 15 थे और इसकी लंबाई और चौड़ाई 5 और 3 थी। अब जो आपको स्क्रीन पर ये अगला वर्ग दिख रहा है, अगली आकृति दिख रही है, इसमें हमें जो लंबाई और चौड़ाई इसकी जो है आपके सामने आ रही है ये, तो OLMN या L से शुरू करिए LMNO, तो इसमें जो इसके वर्ग हैं 1 2 3 4 5 6 7, तो एक लाइन में 7 हैं तो 4 लाइनें हैं तो ये 28 वर्ग हो जाएंगे। अगर इसकी लंबाई देखें तो 7 है और चौड़ाई 4 है। तो इसको भी हम अगले जो सारणी है इसमें आप लिख देंगे। आपको मैं इकट्ठा सारणी दिखाता हूँ, फिर बारी बारी आगे पीछे पेज करना पड़ता है। तो अगले में इसमें जो है वर्ग में T V U T W, तो इसमें 3 वर्ग हैं, ऊपर पहली लाइन में 3 फिर हैं 3 फिर हैं, यानी 9 वर्ग हैं, तो इसका क्षेत्रफल 9 होगा। अगर भुजा की बात करें 1 2 3, तो इसकी भुजा 3 है, सभी भुजाएं 3 3 हैं। और इसी तरह अगला है IJKLML, तो इसमें अगर हम लंबाई देखें 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो इसमें लंबाई 9 है। और अब चौड़ाई देखें 1 2 3 4 5, तो चौड़ाई 5 है। और वर्गों की बात करें तो एक लाइन में ये 9 वर्ग हैं, दूसरी में भी 9 हो गए, तीसरी में भी 9, चौथी में भी 9 और पांचवी में भी 9 9, तो ये 45 वर्ग बनते हैं। तो इसका परिमाप क्षेत्रफल 45 है। तो इन दोनों आकृतियों का हम यहाँ इकट्ठा लिख देते हैं।
तो मैंने यहाँ पर जो TUVW थी आकृति उसका ये लिख दिया है। हमने देखा 9 वर्ग आ रहे थे तो 9 क्षेत्रफल आ गया, लंबाई और चौड़ाई 3 3 थी। अगला जो IJKL मैंने बताया था आपको, इसकी जो लंबाई 9 थी और चौड़ाई 5 थी और क्षेत्रफल जो वर्ग आ रहे थे वो 5 आ रहे थे। तो आप प्यारे बच्चों इनको गुना करके भी इसका क्षेत्रफल लिख सकते हैं। लंबाई गुना चौड़ाई, जैसे चौथे में 3 गुना 3 9 और तीसरे में 7 गुना 4 28 और दूसरे में 5 गुना 3 15 और अगले पहले में भी 5 गुना 3 15। तो ये वर्ग गिनकर या लंबाई गुना चौड़ाई करके आप क्षेत्रफल सभी आकृतियों का निकाल सकते हैं। तो आगे हमें यही लिखा हुआ है, सारणी को देखिए और बताइए क्या क्षेत्रफल लंबाई चौड़ाई के बीच में कोई संबंध है, यदि हाँ तो वह लिखिए। तो हाँ, क्षेत्रफल जो होता है वह लंबाई गुना चौड़ाई होता है, यह लंबाई और चौड़ाई की गुना के बराबर है, यह इनका आपस में संबंध है। अब अगला सम है, इसके बाद 7 नंबर सम, इसमें हमें दिया हुआ है यहाँ पर निहाल के पास 3 सेंटीमीटर भुजा वाले बहुत से काले व सफ़ेद वर्ग हैं। वह इन वर्गों की लकड़ी को बोर्ड पर चिपकाकर एक शतरंज बोर्ड बनाना चाहता है। शतरंज बोर्ड बनाने के लिए कितने काले व कितने सफ़ेद वर्गों की जरूरत है। तो अगर प्यारे बच्चों आप इन काले वर्गों को गिने तो ये जो काले वर्ग हैं ये 32 हैं संख्या में, और इसी तरह अगर आप सफ़ेद वर्गों को गिनेंगे 1 2 3 4 तो इनकी संख्या भी 32 है। यानी एक लाइन में ये 4 हैं और 4 अगली में, 4 अगली में, इस तरह ये अगर इनको गिनोगे तो आप 32 32 ये आएंगे। अब सेकंड क्वेश्चन में हमें यहाँ लिखा हुआ है इन वर्गों की शतरंज बोर्ड बनाने के लिए कितनी लकड़ी के बोर्ड की जरूरत होगी। तो इसका हमने जो ये हमें वर्ग दिए थे उसने इनको यहाँ पर फिट करके एक शतरंज बोर्ड बनाया है। तो इसके लिए कहते हैं कि उसको कितने वर्गों की जरूरत होगी। तो प्यारे बच्चों ये पहला वर्ग लगा है जो मैं यहाँ पर आपको जोड़ कर दिखाता हूँ, इसकी लंबाई 3 सेंटीमीटर है। इसके बाद अगला जो काला वर्ग है उसकी लंबाई भी 3 है। इसके बाद अगला है जो उसकी लंबाई भी 3 है। इस तरह एक लाइन में ये 8 वर्ग लगे हुए हैं, 3 4 5 6 7 और 8। एक बार फिर से देखते हैं, इन प्रत्येक वर्ग की जो लंबाई है वो 3 है प्यारे बच्चों। तो सभी का अगर 3 3 हम यहाँ पर लिखेंगे, 3 3 वर्ग, तो इन सभी भुजा इस सभी लंबाई को अगर हम जोड़ेंगे तो ये 24 बनता है। यानी एक वर्ग की लंबाई 3 है और 8 वर्ग हैं, तो 8 वर्गों की जो कुल लंबाई है वह 8 तिया 24 सेंटीमीटर बन जाएगी। यानी अगर आप ये समझने की कोशिश करें कि ये जो एक लंबाई है इस वर्ग की जो एक भुजा है वो 8 गुणा 3 24 सेंटीमीटर इसकी एक भुजा आती है। तो इस वर्ग की जो भुजा है वो 24 सेंटीमीटर है। तो आपको फिर से दिखाते हैं, तो ये भुजा 24 है तो सारी भुजाएं 24 24 होंगी। 3 का एक खाना है, 3 3 को जोड़ेंगे तो ये 24 बनता है। तो वो 8 वर्गों की लंबाई 8 तिया 24 वर्ग सेंटीमीटर होगी। अब हमने बोर्ड का क्षेत्रफल निकालना है, तो बोर्ड का क्षेत्रफल भुजा गुना भुजा होता है, क्योंकि ये वर्ग है तो वर्ग का क्षेत्रफल भुजा गुना भुजा होता है। वैसे अगर आप लंबाई और चौड़ाई को देखें तो लंबाई और चौड़ाई का सूत्र भी लगा सकते हैं। तो 24 गुना 24 करेंगे तो ये 576 वर्ग सेंटीमीटर उसको लकड़ी के बोर्ड की आवश्यकता पड़ेगी। अब अगला सम है, इसमें हमें यहाँ पर लिखा हुआ है यदि निहाल इस शतरंज बोर्ड के चारों ओर 3 सेंटीमीटर चौड़ा फ्रेम भी लगा दे तो यह शतरंज बोर्ड कितनी जगह घेरेगा। तो अब प्यारे बच्चों आप एक बार फिर से पीछे चलते हैं। हम ये जो हमें स्टेटमेंट दी है उसमें ये लिखा हुआ है कि अगर इस बोर्ड के चारों ओर निहाल 3 सेंटीमीटर चौड़ा एक फ्रेम लगा दे, इस तरह से 3 सेंटीमीटर चौड़ा, तो इस फ्रेम की चौड़ाई 3 सेंटीमीटर है, ये यहाँ से भी 3 है और इस साइड में भी 3 3 है। तो अब अगर 3 सेंटीमीटर चौड़ा वो फ्रेम लगाए तो जो हमारी पहले भुजा थी वो हमारी भुजा 24 थी और 24 में अब दोनों साइड पर यहाँ पर 3, यहाँ इस साइड में और 3 इस साइड में और 3 इस साइड में, 3 इस साइड में, तो 3 3 अगर हम देखें तो 24 में 3 इस साइड से बढ़ गया और 3 इस साइड से बढ़ गया, तो ये 24 और 3 ऊपर दोनों बाईं और दाईं साइड से 3 3 भुजा बढ़ गई, तो ये 24 और 6 30 सेंटीमीटर इसकी भुजा हो जाएगी। यानी ये जो बाहर वाली भुजा है ये 30 हो जाएगी और ये भी 30 हो जाएगी, तो ये सारी भुजाएं इसकी 30 30 हो जाएंगी। तो अब हमें पूछा गया है कि बोर्ड कितनी जगह घेरेगा, तो हम पहले लिख लेंगे बोर्ड की एक भुजा 24 प्लस 3 3 30 सेंटीमीटर इसकी एक भुजा हो जाएगी। अब बोर्ड का क्षेत्रफल निकालेंगे तो हम 30 गुना 30 900 वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा। तो यानी बोर्ड जगह जितनी घेरेगा वो 900 वर्ग सेंटीमीटर होगी। तो आप सभी ने अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए और लाइक भी ज़रूर कीजिए। इसके बाद 8 नंबर सम करते हैं। यहाँ पर हमें 8 नंबर सम में दिया हुआ है दिए गए चित्र में कितने वर्ग हैं। तो प्यारे बच्चों अगर आप इस चित्र में वर्ग गिने तो 1 2 3 4 5 6 7 8 वर्ग हैं। एक छोटा वर्ग 1 सेंटीमीटर भुजा का है, तो इसे पूरी आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों अगर हम इन वर्गों को देखें तो ये 8 हैं और ये जो आयत बन रहे हैं 1 2 3 4 आयत बन रहे हैं। अब हमें इस पूरी आकृति का क्षेत्रफल पूछा गया है, तो सबसे पहले हम ये जो आयत हैं इनको भी बराबर में यहाँ से बीच में लाइन लगाकर इनको भी आयत बना लेते हैं। इस तरह आपने ये लाइन को आगे बढ़ा देना है। तो अब अगर हम वर्गों को गिने तो ये जो वर्ग हैं यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 वर्ग बन रहे हैं और एक वर्ग का क्षेत्रफल 1 वर्ग सेंटीमीटर है। तो अब 16 के साथ गुना कर देंगे तो ये 16 वर्ग सेंटीमीटर इस वर्ग का, पूरे बड़े वर्ग का क्षेत्रफल आ जाएगा। इसके बाद आगे है 8 के बाद 9 नंबर सम है। नीचे दिए गए चित्रों में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, यानी जो शेडेड छायांकित ये काला भाग है इसका हमने क्षेत्रफल निकालना है। तो प्यारे बच्चों, हम जैसे पहले सम में इस आयत का क्षेत्रफल निकाल कर इस जो बीच में जो है प्रकाशीय भाग है, जो छोटा सा वर्ग बन रहा है, इसका क्षेत्रफल माइनस कर देंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे आयत का क्षेत्रफल माइनस वर्ग का क्षेत्रफल, तो जो शेष रह जाएगा वो छायांकित भाग का आ जाएगा। आयत का क्षेत्रफल होगा 30 गुना 20, यानी लंबाई गुना चौड़ाई, 30 गुना 20 माइनस अब हम कर देंगे इसमें से ये जो वर्ग बन रहा है इसका क्षेत्रफल 5 गुना 5 भुजा गुना भुजा, तो 300 को 600, 300 को 20 के साथ गुना करेंगे 600 आ जाएगा और 5 को 5 के साथ करेंगे तो 25 आ जाएगा। 25 को माइनस कर देंगे 600 में से तो ये 575 वर्ग सेंटीमीटर इस पहली आकृति का क्षेत्रफल आ जाएगा छायांकित भाग का। अब दूसरे अगर हम इस वर्ग को देखें तो इसकी लंबाई 15 है और चौड़ाई 10 है, तो इस तरह भी हम कर सकते हैं। पहले इसका क्षेत्रफल लिख ले, बाहरी आयत का क्षेत्रफल 15 गुना 10 150 वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा। अब ये जो भीतर में वर्ग बन रहा है इसकी लंबाई 8 दी है और चौड़ाई 2 दी है, तो भीतरी आयत का क्षेत्रफल लिखेंगे हम 8 गुना 2 16 वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा गुना करके। अब छायांकित भाग के लिए जो बाहरी क्षेत्रफल है उसमें से अंदर वाला 16 को हम माइनस कर देंगे, छायांकित भाग का क्षेत्रफल 134 आ जाएगा। इस तरह जो इसका थर्ड सम है, सी पार्ट है, जो इसमें भी हमें यहाँ पर जी आयत की भुजाएं 10 और 16 और 12 दी है, तो बाहरी आयत का क्षेत्रफल 16 गुना 12 192 आ जाएगा। अंदर ये जो वर्ग बन रहा है इसका क्षेत्रफल होगा 2 गुना 2 और ये जो छोटा क्षेत्र वर्ग बन रहा है इसका होगा 1 गुना 1। तो हम लिखेंगे भीतरी वर्गों का क्षेत्रफल 2 गुना 2 1 गुना 1, तो इनको गुना करेंगे तो ये 2 दूनी 4 आ जाएगा और 1 एकम 1, इनको जोड़कर ये 5 जो भीतर में ये दो वर्ग बन रहे हैं इनका क्षेत्रफल आ जाएगा। इसको हम 192 में से माइनस कर देंगे तो ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल 187 वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा। इसके सेकंड पार्ट में हमें लिखा हुआ है किसी एक चित्र के लिए यह भी बताए कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए आपने क्या किया। तो हमने कुल क्षेत्रफल में से अंदर बनी आकृति का क्षेत्रफल घटा दिया। इस तरह हमने छायांकित भाग का क्षेत्रफल पता किया। अब आगे जो हमें लिखा हुआ है इसके बाद एक ठेकेदार 300 मीटर लंबे और 150 मीटर चौड़े प्लाट के में भवन बनाना चाहता है। यदि वह 3 मीटर चौड़ी 3 सड़कें चित्र में दिखाए अनुसार प्लाट में निकाल दे तो भवन बनाने के लिए उसके पास कितनी ज़मीन बचेगी। तो प्यारे बच्चों, ये जो उसने प्लाट है, इसकी जो प्लाट की लंबाई पूरे प्लाट की दी हुई है हमें 300 मीटर दी हुई है। अब इसने दोनों साइड से इस और इस और भी 3-3 भुजा निकाल दी है। तो ये जो अंदर वाला ये जो भाग है, इसकी जो चौड़ाई है ये जो है ये 300 में से 6 कम हो जाएगी, यानी ये 294 रह जाएगी, क्योंकि 3 ये गया और 3 ये गया। और इसकी अगर हम इसी तरह इस चौड़ाई को देखें तो ये 150 मीटर है। अब इसने यहाँ से जो चौड़ा रास्ता है एक और से 3 मीटर ही कम किया है। तो इस तरह से अब हम 150 में से 3 को माइनस कर देंगे तो चौड़ाई इसकी 147 मीटर आ जाएगी। और लंबाई के लिए हमने दोनों ओर से 3 3 माइनस किया तो 300 में से 6 माइनस किया तो 294 इसकी लंबाई आ गई और 147 चौड़ाई आ गई। आपने चौड़ाई में से सिर्फ 3 को एक बार घटाना है, क्योंकि इस और ऊपर की ओर उसने रास्ता यहाँ नहीं छोड़ा है। तो अब क्षेत्रफल के लिए हम लंबाई गुना चौड़ाई करेंगे, 294 गुना 147, तो इनको गुना करके ये 43,218 इसका वर्ग सेंटीमीटर इसका क्षेत्रफल आ जाएगा जहां पर उसने प्लाट बनाना है। आगे है 11 नंबर सम। तो 11 नंबर सम में हमें दिया हुआ है एक कक्षा में शिक्षक ने छात्रों को एक गतिविधि करने को दी। छात्रों को 60 सेंटीमीटर लंबे व 8 सेंटीमीटर चौड़े गत्ते में से 6 सेंटीमीटर लंबा व 4 सेंटीमीटर चौड़ा टुकड़ा काटने को कहा। रमेश, नाजिया, टीना और अब्राहम ने नीचे दिए दिखाए अनुसार अलग अलग तरीकों से काटा। तो ये रमेश ने यहाँ इसमें से पूरे में से ये अपना जो टुकड़ा है उसको काट लिया 4 6 का। इसने नाजिया ने यहाँ से काटा, टीना ने यहाँ बीच में से काटा और अब्राहम ने यहाँ नीचे से काटा। तो अगर प्यारे बच्चों हम इन सभी वर्गों को गिनेंगे तो ये जो पूरे वर्ग हैं इसमें 80 वर्ग हमें दिखाई दे रहे हैं। और 80 में से प्रत्येक ने जो अगर आप इन वर्गों को छोटे वर्गों को गिनेंगे, नाजिया के जहाँ इब्राहिम के जहाँ रमेश के, तो सभी ने ये जो 24-24 वर्ग का जो टुकड़ा है निकाल लिया है। तो अब हम देखते हैं आगे हमें क्या लिखा हुआ है, प्रत्येक बचे हुए भाग का क्षेत्रफल की गणना कीजिए। तो अब हमने जैसे रमेश ने 80 में से 24 भाग निकाल लिया तो उसके पास जो शेष गत्ता बचा वो 56 वर्ग सेंटीमीटर बचा। नाजिया के पास भी 80 माइनस 24 56 वर्ग सेंटीमीटर, टीना के पास भी 56 बचा और अब्राहम के बाच बीच 80 माइनस 24 56 वर्ग सेंटीमीटर गत्ता बचा। तो आपने क्या पाया? प्रत्येक का बचा भाग समान है। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके साथ अगले जो इसका पार्ट है सेकंड पार्ट, हम 12 नंबर सम से इस सम से शुरू करेंगे। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। सेकंड पार्ट में मिलते हैं, 12 नंबर सम से शुरू करेंगे इसका सेकंड पार्ट। आपने वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है अपने दोस्तों मित्रों में, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इससे मुझे और अच्छे वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती है। Thank you very much.